सब्सक्राइब सरकार सन 1950 में समिधान हुए और उसमें सब आजाद हुए जब आजाद भारत हो गया तो आजाद भारत में मातर राजनितिक स्वार्थ को साधने के लिए आजाद भारत है सब गाओं सब समाज आपस में एक साथ रहने की कोसित करें हमारा सवाल यह जो सरकार गाओं में आरक्षन लागू करें कि यह ऐसी वरग में चला गया यह समाने वरग में चला गया मतलब एक बड़े तबके को चुनाओं को लड़ने से रोकने का सडियन तो सरकार मातर वोट लेने के लिए करें तो सरकार यह समझ है कि कोई नहीं चाहता कि गाओं में प्यार न रहे इसलिए हम चाहरे कि सभी गाओं समाने में हो और सभी को लड़ने का अधिकार दिया जा चे मासी वर का वबक्ति लड़े चे ओबी सी वर कलड़े चे समाने वर कलड़े इसलिए सरकार की नीती और नियत में खोट है मैं आज इस पंचात में ये भी नियनलिया गया पूरूर से कि इस बार का जो चुनाओं होगा चे वो जिला पंचात का चुनाओं हो चे वो गराम पंचात का चुनाओं कोई भी कंडिडेट चे वो परधान पद का दावेदार हो चे बीडी सी का दावेदार हो चे जिला पंचात का दावेदार हो यदि किसी भी गाओं में वो सराब वितरत करता हुआ पकड़ा गया या उसने सराब जैसी कोई सिकायत आई या दावतों जैसी कोई सिकायत आई तो उसका पूर्णूरूप से बहिस्कार करा जागा उसे गाओं में कोई वोट नहीं मिलेगी यह आपने जिन्स के पैंट पर रूप लगाने के लिए क्या बारत की संसकर्ति है भारत में सरकार भी कहरी बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ हम इसका सुवागत करें लेकिन हम चाहां के बेटीों का सम्मान भी भारत में रहे और वो सम्मान तब रहेगा जब वो भारत की संसकर्ति को अपनावेंगे हम नहीं चाहते के महारे देश में और हमारे परिवारों में लड़किया जिन्स पैरें और वो जिन्स पैर के बाहर जाओं है हमारा यह कहना के वो भारत का जो परिधान है उसे धारन करें और जो लड़के गाओं में हाप नेकर पैर के फिरें या तैमंद पैर के फिरेंगे अब उनका समाझी रूख से भाइसकार भी करा जागा और यदि वह नहीं मानेंगे तो उ यह को हमने आज एक गोस ना कर दी कोई नहीं चाहता कि उसकी लड़की जिन्स पह रहे हैं यदि वो किसी गलत ववस्था में या सहर की ववस्था या उस हाई टेटस की ववस्था को देखके गाओं के कल्चर को वह समाप्त करना चाहां तो उस परिवार से हम पहले कहेंगे कि वह समनावे और यदि नहीं मनाते तो उस परिवार को भी इसके लिए दंडित करा जागा किस तरह के दंड की ववस्था की दंड तो है समाजिक दंड बहुत है वही अगर वह नहीं मानते तो ठीक है वह अपना समाजिक बहिसकार जेनने के लिए तैयार है समाजी की ववस्था सिरीफ समाज से चलें उसमें कोई सरकारी दंड नहीं है कोई उन्हें जेन नहीं करवा सकते उनके खिलाब कोई मुकदमा नहीं करवा सकते हम कहरें किसी अस्कूल मैं मैं बानता कि सम्में ड्रेस हैं ड्रेस कोड है यह ववस्था बनाई गई थी कि अस्कूलों में जाके कोलीजों में जाके एक ववस्था को संपूर्णता पराप्त हो संपूर्णता कैसी कि यहां एक करोड़ पती का लड़का भी उसी उनिफोर्म में आवे जिसमें एक गरीव का बच्चा जा अस्कूलों में ये ववस्ता है और मात्र जो अस्कूल अपनी पुब्लिक सिटी करने के लिए ऐसी ववस्ता कर रहे हैं उनसे भी हम यह प्राथना करेंगे कि वह या तो इसे बंद करें नहीं तो उनमें भी हम अपने बच्चों को जाने से पूर्ण रूप से र अपने राजवी की हर बार ववस्ता और हाला जोड़ते जाईए और जुड़ते जाईए तो पने रहिए एंबेटी आउनलाइन के साथ